आज का हमारा टॉपिक है add new students accounts from online course host dot com to Google Sheets. तो OnlineCourseHost हमारा एक ऑनलाइन कोर्स प्लेटफॉर्म है जहां आप कोर्स क्रिएट या सेल कर सकते हैं। अब हम चाहते हैं कि जब भी OnlineCourseHost में कोई नया स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली Google Sheets में उसकी डिटेल्स हो जाए ऐड, वो भी ऑटोमेटिकली। तो इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके, जिसमें हमारा ट्रिगर होगा कोई नया अकाउंट क्रिएट होना onlinecoursehost.com पर और हमारा एक्शन होगा ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स ऐड हो जाना हमारी गूगल शीट में। तो आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे कि कैसे मैं पूरा Automation बना रहा हूँ।
तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम OnlineCoursehost.com और गूगल शीट के बीच में कनेक्शन बिल्ड करेंगे कि जैसे ही OnlineCoursehost.com पे कोई नया स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स इस पर्टिकुलर गूगल शीट में हो जाए एंटर। तो इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करके। तो चलते हैं न्यू टैब पे और आप देख सकते हैं यह है Pabbly Connect का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे Automation क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो क्लिक करें साइन इन पे और साइन इन पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होगी Pabbly की पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, क्योंकि आज हमको एक Automation बनाना है, इसलिए हम जाएंगे Pabbly Connect पे और क्लिक करेंगे एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है क्रिएट वर्कफ्लो पे। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करते ही हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां हमें इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मैं इसे नाम देता हूं add new online course host dot com students accounts to Google Sheets. Click करूंगा मैं क्रिएट पे और क्रिएट पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होंगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज। इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो हमारा पूरा Automation है वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होता है। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। तो आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन क्या होगी? आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी OnlineCoursehost.com पर जैसे ही कोई नया स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट हो तो एक्शन यानी Google Sheets में ऑटोमेटिकली एक डेटा हो जाए क्रिएट या रिकॉर्ड। सबसे पहले हम चूज करते हैं हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन, इस पर हमको क्लिक करना है और यहाँ से चूज करनी है हमको हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन जो कि होगी ऑनलाइन कोर्स होस्ट डॉट। इसके बाद ट्रिगर इवेंट पे हमको सिलेक्ट करना है न्यू स्टूडेंट अकाउंट। इसका मतलब OnlineCoursehost.com पर जैसे कोई नया स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली जो हमारे वर्कफ्लो का ट्रिगर है वो रन कर जाए और उसकी सारी डिटेल्स Pabbly Connect के पास हो जाए कैप्चर। क्लिक करेंगे हम कनेक्ट पे, जाना है हमको एड टू कनेक्शन पे और अब हमको OnlineCoursehost.com के अकाउंट को कनेक्ट करना है Pabbly Connect से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमसे मांग रहा है इंटीग्रेशन टोकन। तो यहाँ पे हमको सारे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कि हमको हमारे अकाउंट पे लॉगिन करना है, एडमिन पे जाना है, सेटिंग्स पे जाना है और वहाँ से हमको लाना है ये टोकन। तो चलते हैं हमारे OnlineCoursehost.com के अकाउंट पे और आप देख सकते हैं हमको क्लिक करना है एडमिन पे। लेफ्ट साइड पे आप एक ऑप्शन देख रहे होंगे इंटीग्रेशंस का, आपको जाना है इंटीग्रेशंस पे, स्क्रॉल डाउन करना है नीचे और देखिए यहाँ पे लिखा है Pabbly Connect integration. ये आपको यहाँ से करना है कॉपी।
जाना है वापस Pabbly Connect पे, इसको कर देना हमको यहाँ पे पेस्ट। और जैसे ही अब मैं सेव पे क्लिक करूंगा तो देखिए ऑटोमेटिकली हमारा जो अकाउंट है वो Pabbly Connect से हो जाएगा कनेक्ट। तो देखिए हमारा अकाउंट हो चुका है कनेक्ट। अब सिंपली हम क्लिक करेंगे save and send test request पे। जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, इसके बाद हमको जाना है हमारे OnlineCoursehost.com के अकाउंट पे और वहां पे क्रिएट करना है एक नया स्टूडेंट अकाउंट। तो देखिए जैसे ही मैं कोई नया स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट करूंगा, इंस्टेंटली उसका जो रिकॉर्ड है, जो उसकी डिटेल्स है, वो Pabbly Connect के पास हो जाएगी कैप्चर। तो क्लिक करते हैं save and send test request पे और चलते हैं हम अपने OnlineCoursehost.com के अकाउंट पे, क्रिएट करते हैं एक अकाउंट, क्लिक करेंगे हम साइन अप पे। तो देखिए यहाँ पे हमारा अकाउंट क्रिएट हो चुका है। इसका मतलब Pabbly Connect के पास सारी डिटेल्स हो जाएंगी कैप्चर। जैसे ही हमने यहाँ पे कोई नया स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट किया है तो Pabbly Connect के पास हो जानी चाहिए सारी इन्फॉर्मेशन कैप्चर। तो चलते हैं Pabbly Connect पे और देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। तो जिस ईमेल आईडी से हमने अकाउंट क्रिएट किया था वो हमको यहाँ पे मिल चुकी है। तो ये है उस स्टूडेंट की ईमेल आईडी जिसने अभी अभी OnlineCoursehost.com पे एक अकाउंट क्रिएट किया है। अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि हमारी होने वाली एक्शन स्टेप। तो जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने OnlineCoursehost.com और Pabbly Connect के बीच में कैसे कनेक्शन बिल्ड कर दिया है कि जैसे कोई नया स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट होगा ऑटोमेटिकली उसकी जो डिटेल्स है वो Pabbly Connect के पास हो जाएंगी कैप्चर। अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप की ओर, जो कि हमारी होने वाली एक्शन स्टेप। तो एक्शन एप्लीकेशन में हमको चूज करना है गूगल शीट। उससे पहले मैं आपको अपनी गूगल शीट पर लेके चलता हूँ। तो देखिए ये है मेरी गूगल शीट, इसको मैंने नाम दिया है ऑनलाइन कोर्स होस्ट स्टूडेंट्स और फर्स्ट फील्ड में मैंने डाला है email address of the enrolled students और बी फील्ड में डाला है मैंने डेट ऑफ एनरोलमेंट। और वापस चलते हैं Pabbly Connect पे। तो देखिए हमको ईमेल आईडी तो यहाँ पे मिल चुकी है ट्रिगर एप्लीकेशन पे, पर यहाँ पे जो डेट ऑफ एनरोलमेंट है वो हमको यहाँ पे नहीं मिला है। तो इसके लिए हम यूज करेंगे Pabbly का एक फीचर जिसको हम कहते हैं डेट टाइम फॉर्मेटर। तो यहाँ से हम यूज करेंगे डेट टाइम फॉर्मेटर और निकालेंगे इस डेट टाइम फॉर्मेटर का यूज करके हम निकालेंगे हमारी करेंट डेट। तो एक्शन इवेंट पे हमको सिलेक्ट करना है करेंट डेट, क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे और इसके बाद आपको चूज करना है यहाँ से फॉर्मेट। तो फॉर्मेट हम चूज करेंगे एक सिंपल फॉर्मेट। अगर आपको टाइम भी इंक्लूड करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं ट्रू, मैं इसको रखूंगा फॉल्स, क्लिक करूंगा save and send test request पे। तो देखिए आज की हमको यहाँ पे डेट मिल चुकी है। इसका मतलब ये है कि जो भी स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट करेगा OnlineCoursehost.com पे तो उसकी जो डिटेल्स है वो यहाँ पे हो जाएंगी एंटर। तो ईमेल एड्रेस हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिल चुका था पर हमको डेट नहीं मिली थी, इसलिए हमने डेट निकाली है Pabbly के एक फीचर से जिसको हम कहते हैं डेट टाइम फॉर्मेटर। अब इसको करेंगे हम सेव और अब चलते हैं हमारी लास्ट स्टेप की ओर, जो कि हमारी होने वाली एक्शन स्टेप। वापस इस प्लस बटन पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से चूज करेंगे हमारी एक्शन एप्लीकेशन जो कि है गूगल शीट्स। गूगल शीट्स यहाँ से मैं चूज करूंगा क्योंकि हम चाहते हैं कि जब भी OnlineCoursehost.com पे कोई नया स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट हो तो उसकी डिटेल्स गूगल शीट की रो में जाके हो जाए ऐड। एक्शन इवेंट पे हम सेलेक्ट करेंगे Add New रो और अब गूगल शीट के अकाउंट को हमको कनेक्ट करना है Pabbly Connect से। तो जाना है हमको कनेक्ट पे, add new connection and sign in with Google. यहाँ से चूज करेंगे हम अपना अकाउंट। इसके बाद देंगे एक्सेस Pabbly Connect को गूगल शीट से कनेक्ट करने के लिए क्लिक करना है हमको अलाउ पे। तो देखिए यहाँ पे हमारा ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब जो हमारी गूगल शीट का अकाउंट है वो भी Pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अब देखिए फिर हमको यहाँ पे चूज करनी है हमारी स्प्रेडशीट। तो हमारी स्प्रेडशीट का नाम क्या था? हमारी स्प्रेडशीट का नाम था ऑनलाइन कोर्स होस्ट स्टूडेंट्स। तो Pabbly Connect ने ऑटोमेटिकली कर लिए कैप्चर। इसके बाद आता हमारा email address of the enrolled students and date of enrolment. तो ईमेल एड्रेस हम यहाँ पे यूज करेंगे मैपिंग का।
अब आप सोच रहे होंगे कि मैपिंग का मतलब क्या होता है। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था उसका यूज़ हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। तो जो ईमेल आईडी हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिली थी उसका यूज़ हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। तो मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। तो देखिए, आप जैसे इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे तो onlinecoursehost.com जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे शो हो रही होगी। इसका ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे हमको शो हो रही है ईमेल आईडी, इस पर हमको कर देना सिंपली क्लिक। फिर आती है हमारी डेट ऑफ एनरोलमेंट। तो डेट ऑफ एनरोलमेंट हमने निकाली थी डेट टाइम फॉर्मेटर की मदद से। तो डेट टाइम फॉर्मेटर इस बार हम चूज करेंगे हमारी सेकंड स्टेप, इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से मैप कर देंगे हम हमारी डेट। तो मैपिंग का यूज करना इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि जब भी वर्कफ्लो रन करेगा तो ये जो डेटा है हमने यूज किया है मैपिंग के थ्रू, ये हो जाएगा ऑटोमेटिकली अपडेट न्यू डेटा से। इसका मतलब OnlineCoursehost.com पे कोई नया स्टूडेंट अगर क्रिएट करता है तो जो उसकी ईमेल आईडी और जो डेट ऑफ एनरोलमेंट है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे हो जाएगा अपडेट। इसलिए मैपिंग करना होता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी। अगर हम इसको मैनुअली टाइप करते हैं तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक। अब सिंपली मैं क्लिक करूंगा save and send test request पे, तो देखिए ऑटोमेटिकली गूगल शीट में सारा डेटा हो जाएगा कैप्चर। तो देखिए हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है जो कि एक पॉजिटिव एपीआई रिस्पॉन्स है। अब चलते हैं हम अपनी गूगल शीट पे और देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो हमारी स्टूडेंट की ईमेल आईडी थी और जो डेट ऑफ एनरोलमेंट था वो यहाँ पे आके हो गया है ऐड। इसका मतलब जो कनेक्शन हमने बिल्ड किया था Pabbly Connect पे इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में वो वर्क कर रहा है। सिंपली तीन स्टेप में हमने पूरा ऑटोमेशन बना लिया था जो वर्क करेगा इंस्टेंटली, जिस पर हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी OnlineCoursehost.com पे कोई नया स्टूडेंट अकाउंट क्रिएट होना, और हमारी एक्शन एप्लीकेशन थी गूगल शीट में ऑटोमेटिकली सेम डिटेल्स के साथ एक नई रो ऐड हो जाना। अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहाँ आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.